हेलो, नमस्कार, सबका पुनः स्वागत है। आज हम और एक Bach flower remedy mustard के बारे में जानेंगे। हम कभी-कभी सिनेमा थिएटर को जाते हैं, सिनेमा देखना चाहिए करके हम सब तैयार होके जाते हैं, लेकिन वहां जाने के पर हमको हाउसफुल का बोर्ड दिखाई पड़ता है। तब हम बहुत उदास हो जाते हैं। हमको लगता है अरे बाप रे, टिकट नहीं मिला करके बहुत दुखी हो जाते हैं। इस तरह के दुख का कारण हमको पता है कि हम सिनेमा देखना चाहिए करके गए, लेकिन हमको टिकट नहीं मिला, तो यह एक दुख का कारण है। और इस तरह के दुख को हम जेंटाइन करके एक Bach flower remedy है, जिसको लेंगे तो हमको यह महसूस नहीं होगा, हमको यह दुख नहीं महसूस होगा। हमको चले, हमको लगेगा चलेगा, आज नहीं मिला तो दूसरा दिन हम आके पहले ही टिकट बुक करके जाएंगे करके सोचेंगे। अगर स्टूडेंट्स एग्जाम में फेल हो गए तो उनको भी बहुत दुख होता है और उनको लगता है हम हम आगे से एग्जाम ही नहीं देना चाहिए और उस, उनको उस परीक्षा को भी छोड़ देना करके लगता है। उस तरह के समय हम में हम अगर उनको जेंटाइन देते आएंगे तो वे इस तरह के Depression से बाहर आ सकते हैं। यह एक Depression का कारण मालूम है, लेकिन कभी-कभी हमको ऐसा महसूस होता है कि हमको बहुत दुखी लगता है, लेकिन हमको मालूम नहीं पड़ता है कि हमको क्यों ऐसा दुख हो रहा है। उस तरह, इस तरह के जो बिना कारण को हम दुखी हो जाते हैं उसको हम depression of unknown cause करके बोलते हैं कि हमको बहुत दुख होता है लेकिन हमको पता नहीं चलता है कि, कि हमको क्यों ऐसा हो रहा है। यह एक Depression है जिसका कारण नहीं पता नहीं है कि हमको क्यों ऐसा महसूस हो रहे हैं। इस तरह के Depression को हम Mustard देते आएंगे तो वह आ, उस, उस Depression से बाहर आ सकते हैं। हमको कभी-कभी ऐसा महसूस होता है कि हमको बहुत उदास हो जाते हैं, लेकिन हमको इसकी कारण पता नहीं चलता है, हमको क्यों ऐसा हो रहा है करके हमको पता नहीं चलता है। वो अपने आप आता है, थोड़े समय को रहता है, कभी-कभी एक घंटा रहते हैं, लेकिन कभी-कभी एक दो दिन भी ऐसे हमारा मूड बहुत खराब हो जाता है। इस तरह के ये है Depression और इसका कारण पता नहीं, यह है depression of unknown cause. हमको पता नहीं कि हमको क्यों ऐसा महसूस हो रहा है। इस तरह के Depression को सब हम Mustard देते आएंगे तो वे इससे बाहर आ सकते हैं। बच्चों को भी कभी-कभी इस तरह के सिचुएशंस में पाते हैं। इस तरह के बच्चे बहुत शाई टाइप के रहते हैं। उनको बिल्ली देखने से डर लगता है और कब एस्केलेटर में जाना है तो भी डर लगता है। वे डर स्वभाव के रहते हैं। उनको उतना धैर्य नहीं रहता है कि सबके आगे जाके बातें करना। इस तरह के बच्चे को कभी-कभी बहुत उदास रहते हुए देख सकते हैं। उनको एकदम उदास हो जाते हैं, लेकिन उनको पता नहीं चलता है कि क्यों उनको इस तरह हो रहा है। वे वे किसी से बताने बता भी नहीं सकते हैं, क्योंकि उनको ही पता नहीं कि वे उसको क्यों ऐसे महसूस हो रहा है। उनको ऐसा लगता है कि एक बड़ा काला बादल आके उन पर छाया हुआ है और वे बहुत रोते हैं, लेकिन उनको ही पता नहीं होता है कि उनको ऐसे क्यों महसूस हो रहा है। बच्चे कभी-कभी अच्छी तरह से सो रहे होते हैं, लेकिन वे जल्दी से उठकर रोना शुरू करते हैं। इतना रोते हैं, इतना रोते हैं कि पता नहीं चलता है कि क्यों, वे क्यों ऐसे रो रहे हैं। इसका कुछ कारण ही नहीं रहता है। उनको पूछेंगे क्या पेट कुछ दर्द होता है तो वो बोलते हैं नहीं, लेकिन उनको बहुत रोना आता रहता है और उसी का कारण भी नहीं रहता है। इस तरह के बच्चे कभी-कभी बहुत दुखी हो जाते हैं। बड़ों या बच्चों सभी को इस तरह का Depression आ सकता है। उनको कभी-कभी ऐसा लगता है कि उनको पता नहीं चलता है कि क्यों उनका मूड इतना खराब हो रहा है और वे खुश से रह नहीं सकते हैं। उनको एकदम रोना आता है और रोते रहते हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं चलता है कि उनको क्यों ऐसा हो रहा है। इस ये सब एक Depression of unknown cause है। इस तरह के लोगों को हम अगर Bach flower remedy mustard देते आएंगे तो उनका यह Depression खत्म हो जाएगा और वे उस सिचुएशन से बाहर आ सकते हैं और फिर उनका मूड भी अच्छा होगा और वे भी सबके साथ मिलजुल कर रहने को पसंद करेंगे। बच्चे कभी-कभी वे ए, किसी से मिलजुलने को भी पसंद नहीं करते हैं और वे अकेले में रहने को पसंद करते हैं, क्योंकि उनको मालूम नहीं होता है कि उनको क्यों ऐसा हो रहा है और वे सारा टाइम अकेले में ही रहने पसंद करते हैं। इस तरह के सब बच्चों को सब हम अगर Mustard देते आएंगे तो उनका मूड अच्छा होगा और वे भी सबके साथ मिलजुल कर रहने को पसंद करेंगे। Mustard एक ऐसी Bach flower remedy है जो हमको इस तरह के Depression से बाहर ला सकती है और हमको फिर से ए, संतुष्ट रखने में मदद करती है। हम फिर से अपने कामों में ए, संतोष हो सकते हैं और फिर से अपने काम सब अच्छी तरह से करने को शुरू कर सकते हैं। जब तक वे एक डिप्रेसिव मूड में रहते हैं, उनको कुछ करने को भी पसंद नहीं रहता है, नहीं सिनेमा देखना है या किसी से मिलजुलना कुछ भी पसंद नहीं रहता है। इस तरह के लोगों को हम अगर Mustard देते आएंगे तो कई दिनों के बाद उनका यह मूड खत्म हो जाएगा और वे भी सबके साथ मिलजुल कर रहने को पसंद करेंगे। यह थी Mustard के बारे में। Mustard एक अननोन Depression के लिए बहुत अच्छी दवा है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि जब जब मैं वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।